नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, एक लेटेस्ट डेवलपमेंट में यूएसए ने Turkestan Islamic Movement, जो कि एक संगठन है, इसको अपनी terror list से रिमूव कर दिया है। नाउ इस वीडियो में हम आपके साथ बात करेंगे कि ये Turkestan Islamic Movement क्या है, क्यों ये रेलिवेंट है, किस वजह से यूएसए ने इसको रिमूव कर दिया है, and also we will talk about कि इसका चाइना के साथ क्या लिंक है और चाइना यहाँ पे इस चीज़ को लेके गुस्से में क्यों है। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें from the Google Play Store. इस ऐप पे चल रही है बिग दिवाली सेल, जिसके तहत आपको सभी कोर्सेज के ऊपर 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट अवेल करवाया जा रहा है। सो यदि आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, इस कोर्स को जरूर बाय कीजिएगा। That goes by the name of past year prelims discussion course. इसको आप मात्र 12 से 13 दिन में खत्म कर सकते हैं। Right, so before we start, सबसे पहले हमको जानकारी लेनी होगी अबाउट ETIM, जो यहां पर तुर्किस्तान इस्लामिक पार्टी या फिर इसका दूसरा नाम है ईस्ट Turkestan Islamic Movement, या फिर कभी-कभी इसको Turkestan Islamic Movement के नाम से भी जाना जाता है। ये क्या है? ये एक इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी स्थापना की गई थी उइगुर जिहादिस्ट के द्वारा। उइगुर मुस्लिम्स का नाम आपने सुना होगा, इनका नाम आपने सुना होगा इसके संदर्भ में जिंगजियांग। जिंगजियांग का जो इलाका है जो कि चाइना के नॉर्थ वेस्ट पार्ट में लोकेटेड है, यहाँ पे जिंगजियांग को असल में चाइना जिंगजियांग ऑटोनॉमस रीजन बोलती है, ठीक है, लेकिन वैसे ये चाइना की ही टेरिटरी का हिस्सा माना जाता है। जो उइगुर मुस्लिम्स हैं ये यहाँ पे रहते हैं जिंगजियांग के इलाके में। ये मैक्सिमम जो लोग हैं ये टर्किक बोलने वाले लोग हैं, यानी कि तुर्की के साथ अपना संबंध यहाँ पे बताते हैं। सो, यहां पर इन्होंने ही ETIM या फिर TIM को स्थापित किया था इन वेस्टर्न चाइना, और यहां पे चाइना के द्वारा इस ग्रुप को एक टेररिस्ट ग्रुप माना जाता है। क्यों? Because ये वाला जो संगठन है इनका मेन उद्देश्य क्या है कि हम यहाँ पे जिंगजियांग को चाइना से अलग करना चाहते हैं और यहाँ पे ईस्ट तुर्किस्तान स्थापित करना चाहते हैं, something called as East Turkestan, जिसमें केवल और केवल उइगुर मुस्लिम्स होंगे, चाइना का उसके साथ कोई लेना देना नहीं होगा। सो ये एक सेपरेटिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। एंड यहाँ पे यूएन का जो सिक्योरिटी काउंसिल था, उनकी जो अलकायदा सैंक्शंस कमेटी है, इसने ETIM को सन 2002 में एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित कर दिया था। इसके बाद जब ये हुआ था, इसके इमीडिएटली 2 साल के बाद अमेरिका ने भी इसको अपनी ब्लैक लिस्ट में एंटर कर दिया था। लेकिन अब सन 2020 में, इनफैक्ट जस्ट 2 दिन पहले की बात है, यूएसए ने ईस्ट Turkestan Islamic Movement को यहां से terror list से रिमूव कर दिया है। आप देख सकते हैं नवंबर 7 की द हिंदू की ये न्यूज है। So added in 2004, removed in 2020 by USA. जब 2004 में इसको ऐड किया था उस टाइम पे यूएसए के प्रेसिडेंट थे मिस्टर जॉर्ज बुश, इन्होंने ETIM को ऐड किया था। और इनका जो मेन रीजन था ऐड करने का वो ये था कि दुनिया भर में एक जंग लड़ी, लड़ी जा रही है टेरर के खिलाफ, आतंक के खिलाफ, जिसमें यूएसए और चाइना ने हाथ मिलाया था एंड चाइना के कहने पे इस पर्टिकुलर इस्लामिक पार्टी को इसमें ऐड कर दिया गया था। लेकिन 2020 में अब यूएसए की जो नई सरकार, सॉरी पुरानी सरकार जो डोनाल्ड ट्रंप के अंडर थी, इनके जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं मिस्टर माइक पॉम्पियो, इन्होंने यहाँ पे अनाउंसमेंट करते हुए कहा कि ETIM was removed from the list because for more than a decade there has been no credible evidence that ETIM continues to exist. कि यहाँ पे पिछले एक दशक से हमें कोई सबूत नहीं मिला कि ETIM वाकई में यहाँ पे एग्जिस्ट करती है, इसीलिए हम इसको यहाँ से रिमूव कर रहे हैं। इनफैक्ट ये वाला जो फैसला लिया गया by the US department of state, इस फैसले को काफ़ी सारे लोगों ने वेलकम किया। वॉशिंगटन बेस्ड एक बहुत बड़ा, अ, एनजीओ है जो कि ह्यूमन राइट्स के लिए फाइट करता है, जिसका नाम है उइगुर ह्यूमन राइट्स प्रोजेक्ट। इन्होंने स्टेट के डिपार्टमेंट के डिसीजन को कहा कि दिस वाज लॉन्ग ओवरड्यू, काफ़ी लंबे समय पहले से ये ले लेना चाहिए था, and it is also a definitive rejection of China's claims. आप देख सकते हैं आपकी राइट साइड पे उइगुर ह्यूमन राइट्स प्रोजेक्ट का ये ट्वीट है जिसमें उन्होंने कहा कि Uyghur Project welcomes the State Department decision to revoke the flawed terrorism designation. This long overdue decision is a definitive rejection of China's claims. In fact, इनके जो हेड हैं ओमेर कनात, इन्होंने यहाँ पे ये भी कहा कि harmful effects of China's exploitation of the imagined ETIM threats are real, 20 years of state terror directed at Uyghurs, कि पिछले 20 साल से यहाँ पे चाइना ही उइगुर्स के ऊपर आतंक कर रही है, ना कि कोई उइगुर में कोई मूवमेंट जो कि उनके ऊपर ये आतंक चला रही है। यहाँ पे अगर आप देखें चाइना का स्टैंड क्या है, चाइना आज से ही नहीं, चाइना लगभग पिछले 20 सालों से ETIM को ब्लेम करता आया है। चाइना ने ETIM को दोषी ठहराया है कई बार कई सारे हमलों के लिए। इन्होंने कहा है कि ETIM की वजह से कई सारे अटैक्स यहाँ पे हुए हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें अकॉर्डिंग टू चाइना 2014 में 31 पैसेंजर्स को मारा गया था, इनको स्टैब किया गया था, चाकू मारा गया था at a railway station in south western city of Kunming. इस पर्टिकुलर मैप में आप देख सकते हैं कुनमिंग की लोकेशन कहाँ पे लोकेटेड है कुनमिंग। चाइना ने इस चीज़ का दावा किया था। ऑल्सो 2009 में जिंगजियांग का ही जो कैपिटल है उरुमकी, यहाँ पे दंगे हुए थे जिसमें मैक्सिमम जो उइगुर मुस्लिम्स हैं उन्होंने चाइना के हान के लोगों को यहाँ पे टारगेट किया था। चाइना का मानना है कि ये वाला ग्रुप यहाँ पे एक आतंकी संगठन है और ये काफ़ी ज़्यादा आतंक फैला रहा है चाइना के ही अंदर। लेकिन जो एक्सपर्ट्स हैं, विशेषज्ञ हैं, वो यहाँ मानते हैं कि ETIM का इसमें कोई रोल नहीं है। चाइना यहाँ पे केवल इन चीज़ों को फ्रेम कर रहा है एंड जानबूझ के ETIM को ब्लेम कर रहा है। इनफैक्ट ना केवल एक्सपर्ट्स, कई सारे स्कॉलर्स हैं, कई सारे एक्टिविस्ट हैं जो ये मानते हैं कि चाइना ने यहाँ पे कोई एविडेंस भी प्रोड्यूस नहीं किया है, कोई सबूत नहीं दिया है जिसके तहत पे ये कहा जा सके कि ये एक ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप है या फिर ये अटैक्स करवा रहा है। कई सारे एक्टिविस्ट ये भी बोलते हैं कि चाइना असल में जो उइगुर मुस्लिम्स हैं उनको फोर्सिबली इंटीग्रेट करना चाहता है और उनको कन्वर्ट करना चाहता है सो that वो अपने इस्लामिक कस्टम्स को छोड़ दें और वो यहाँ पे चाइनीज़ हान जो रिलीजन है उसको फॉलो करना शुरू कर दें। आप देख सकते हैं कई सारी खबरें यहाँ पे सामने आती भी रहती हैं कि चाइना के जो उइगुर में प्रिजन्स हैं वहाँ पे उइगुर मुस्लिम्स को ब्रेन वॉश किया जा रहा है, वहाँ पे कैंप्स चलाए जा रहे हैं, कई सारी ऐसी न्यूज़ अक्सर देखने को मिल जाती हैं। इनफैक्ट ना केवल एक्सपर्ट्स, ना केवल स्कॉलर्स, बल्कि दुनिया भर के कई सारे ऐसे देश हैं जो कि चाइना की इस चीज़ को लेकर आलोचना कर चुके हैं। ये काफ़ी बड़ी रिपोर्ट सामने आई थी, जुलाई 6 की बात है। उस टाइम पे यूएस की स्टेट डिपार्टमेंट की स्पोक्स पर्सन मिस मॉर्गन ऑर्तागूस, इन्होंने यहाँ पे ये भी कहा था कि what has happened to the Uyghur people is potentially the worst crime that we have seen since the Holocaust, कि जो दूसरे विश्व युद्ध में जर्मनी में हुआ था जूस के साथ, ऑलमोस्ट वैसा ही हमें देखने को मिल रहा है आज चाइना में उइगुर मुस्लिम्स के साथ। एंड नॉट ओनली दिस, तभी की बात है अभी 28 अक्टूबर 2020 की यूएस के सेनेटर्स यहाँ पे उइगुर को एक जेनोसाइड यहाँ पे डिक्लेयर करने की कोशिश कर रहे थे कि चाइना के द्वारा यहाँ पे नरसंहार किया जा रहा है उइगुर में। एंड दैट टू यूएस के सेनेटर्स डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स दोनों साथ मिलके इस बिल को पास करवाने की कोशिश कर रहे थे। नॉट ओनली यूएसए, इवन कनाडा ने, पिछले हफ्ते की ही बात है, कनाडा ने यहाँ पे उइगुर पॉलिसी को जेनोसाइड कहा है। हालांकि इसको लेके चाइना काफ़ी नाराज़ हुआ कनाडा के साथ और उनको इन एक चेतावनी दी, एक वार्निंग भी दी कि आपको कोई हक नहीं है हमारे इंटरनल मैटर्स के ऊपर कमेंट करने का, लेकिन Canada still continued and said कि आप जो कर रहे हैं वो सरासर गलत है। सो, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एट्रॉसिटीज़ तो कमिट हो ही रही हैं एंड कई सारे देशों ने, कई सारे एक्सपर्ट्स ने, कई सारे एक्टिविस्ट ने इस चीज़ को कंडेम किया है। And not only this, very funnily China का ही एक खुद का डॉक्यूमेंट रिलीज हो चुका था, 2019 की बात है, जहां पे उन्होंने इसके थ्रू खुद ही माना था कि हम यहाँ पे जेनोसाइडल स्टरिलाइजेशन कर, करवाते हैं। जेनोसाइडल स्टरिलाइजेशन में इनका जो मेन मकसद है वो ये है कि जिंगजियांग में कोई भी नया बच्चा पैदा ना हो, ठीक है, कि जिंगजियांग में जो उइगुर मुस्लिम्स हैं वो आपस में यहाँ पे कंसेप्शन ना कर सकें एंड यहाँ पे इनकी पॉपुलेशन आगे ना बढ़ सके। खैर, यहाँ पे जब यूएसए ने इसको terror list से हटाया है, चाइना की जो फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्समैन हैं वो ऑब्वियसली इससे बिल्कुल भी खुश नहीं है। इन्होंने कहा कि China expresses strong dissatisfaction and firm opposition to the US decision, कि हम यहाँ पे यूएस के फैसले को बिल्कुल भी नहीं मानते हैं और हम इससे काफ़ी ज़्यादा खफा भी हैं। इनफैक्ट उनका जो कमेंट था वो ये था कि we urge the USA to stop backpedalling on international counter terrorism cooperation, कि यहाँ पर जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम आतंकवाद को ख़त्म करने के लिए सहयोग कर रहे हैं उस पर आप बैकपेडल ना करें, यानी कि जो आपने पहले हमसे प्रॉमिसेस किए हुए हैं उनसे आप पीछे ना जाएं। नाउ यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट याद आता है, पिछले साल की बात है, चाइना यूएन में इंडिया के द्वारा जो रेजोल्यूशन मूव किया गया था जेईएम लीडर मसूद अज़ार को यहाँ पे टेररिस्ट डिक्लेयर करवाने का, चाइना उस टाइम पे डिले करवा रही थी। हालांकि ये चीज़ अब प्रूव हो चुकी है कि मसूद अज़ार एक टेररिस्ट हैं और इनको यहाँ पे ब्लैक लिस्ट भी करवा दिया गया है। बट आई थिंक ये कहीं ना कहीं it is a tit for tat for China, जो चाइना को अब एक्सपीरियंस हो रहा है। इसके अलावा आप क्या सोचते हैं, क्या यूएस का यहाँ डिसीजन सही है इसको terror list से हटाने का या नहीं? आप हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.